Hello students, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूँ Pooja Singh and welcome back to my channel, Accounting Masterclass. And इस time हम discuss कर रहे हैं COET exam के sample paper, जिसमें हम लोग इस समय accountancy subject जो है, उसके sample paper discuss कर रहे हैं. और इसमें मेरा ये पांच्वा लेक्चर वीडियो है, जिसमें मैं चार लेक्चर वीडियो अल्रीडी अप्लोड कर चुकी हूँ and this is my fifth lecture वीडियो. Right, तो चलिए फिर देर किस बात की है, जल्दी से हम आज का lecture start करते हैं. अच्छा, लेक्चे start करने से पहले आपकी एक common query है, common doubt है, जो काफी बच्चे मुझसे comment section में पूछते हैं, पहले मैं उसका reply करती हूँ, उसके बाद हम question discuss करेंगे. Actually, काफी बच्चे मुझसे पूछ रहे थे, कि माम CUET जो exam होने वाला है, उसकी कोई अच्छी book बता दीजे. तो ये एक book है, उस्वाल गुरुकुल की, काफी अच्छी book है, CUET UGA, जो undergraduate program है, उसकी book है, market में available है, और ये अलग-अलग subject domain के लिए available है. जैसे देखिए, यहाँ पर मैंने book का आपको picture share किया है, business studies की, commerce के stream के, अगर मैं बात करूँ, तो business studies, accountancy और economic subject में ये book available है. और इस book की काफी खास बात ये है, कि ये जो book है, as per the new syllabus, which is issued by NTA, NTA ने जो नया syllabus issue किया है, उसके according ये book है, पूरा syllabus कवर करते हुए, बुक लिखी गई है, ठीक है, और इसमें जो number of questions है, वो भी आप देख सकते हैं, काफी questions है, जिससे आपकी काफी practice हो जाएगी, देखिए 700 question, 900 plus question and 400 plus question, तो इसमें number of question भी काफी अच्छे है, प्लस quality of questions भी काफी अच्छे है, तो ये question bank आप जरूर refer कर सकते हैं, आपके last minute के तियारी के लिए, क्योंकि आप एक दो मही नहीं बचे हैं, C.O.E.T. exam में, तो आप जरूर इस book को refer कर सकते हैं, और एक खास बात और है, कि ये जो book है, इसमें chapter wise, देखे, मैंने इसके कुछ pages भी आप से याँ पर शेयर कर रहे हूं, जैसे जो accountancy की book है, ये different subject domain में है, तो जो accountancy की book है, उसमें जो भी content है, ऐसी economics में भी BST में और भी different subjects है, इनमें जो ये book लिखी गई है, बहुत अच्छे से इन्होंने chapter wise, जो आप पहले आपको theory है, कुछ pages की theory, उसको summarize करके theory मिलेगी, और फिर उसी chapter पे आपको मिलेंगे MCQ, तो इससे कहा लिजे, बहुत अच्छी त्यारी हो जाएगी, आप हर chapter के पहले theory पढ़ेंगे, फिर उस पे based MCQ लगाएंगे, और एक बात यादा कि, exam में जितने ज़्यादा question ज़रूर visit करिएगा, ठीक है, आप यहाँ पे जाएंगे, कैसे वो पता देते हो, इनकी book में यह QR code है, आप इसको scan करेंगे, तो oswal.io के नाम से, यह इनका portal है, उस पे भी आप जा करके और test दे सकते हैं, महाँ पर online test available है, online sample paper available है, यह देखे, detail यहाँ दी गई है, oswal.io पे जाके, आप QR code जब scan करेंगे, तो आप oswal.io के portal पे जाएंगे, जहाँ पे जाके, आप COET के और sample paper attempt कर सकते हैं, online test दे सकते हैं, और फिर self assessment भी कर सकते हैं, आप देख सकते हैं, कि आप उसका result भी आएगा, ठीक है, तो आप self assessment कर सकते हैं, कि आप कहां stand करते हैं, कितनी और त अचा benefit है, ठीक है, तो जरूर इसका फाइदा उठाईएगा, मुझे इस book के बारे में पता चला, तो फिर मैंने सोचा, मैं आपके साथ जरूर शेयर करूँ, क्योंगी काफी बच्छे मुझ से comment section में पूछ रहते हैं, और इसका ये जो book है, ये आपके nearby store में मिल जाएगा, और नहीं तो आप online अगा खईदना चाहें, तो इसका जो buying link है, वो मैं description में दे दूँगी, आप देख सकते हैं, ठीक है, इसके साथ ही, ओसवाल जो गुरुकुल है, उनका telegram का group भी है, तो वो भी आप join कर सकते हैं, वहाँ पे भी आपको study material मिल जाएगा, प्लस आपको कु आज का हम lecture start करते हैं, और आज यह जो पहला question है, वो कौन से chapter से है, वो share capital chapter से है, ठीक है, किस chapter का question है, यह share capital chapter से है, ठीक, बहुत easy, बहुत interesting chapter है, तो question क्या है, question कह रहा है कि arrange the following, इसको arrange करना है in proper sequence, as type of share capital, आपको इसे arrange करना है, ठीक है, चार option दिए कहा है, paid up capital, issued capital, subscribe capital, called up capital, ठीक है, तो यह चार option आपको दिए कहा है, आपको इनको arrange करना है, यह जो type of share capital की अगर हम बात करें, तो यह different type of share capital है, तो आपको इनको arrange करना है in a proper sequence, ठीक, चार option यहाँ दिए कहा है, second, third, four, first, first, second, third, four, third, second, first, four, ऐसे करके, चार option आपको दिए कहा है, तो आपको इनको proper sequence म में अरेंज करना है ठीक है यह different types of share capital है तो इनको arrange करना है ठीक तो यह question आप तब कर पाएंगे जब आपको share capital के बारे में different type of share capital के बारे में पता है तब ही आप इस question को कर पाएंगे ठीक तो उसके लिए अच्छा एक चीज़ और मैं बताऊंगे class 12 का class 12 की accountancy BST economics पूरा syllabus मेरे चानल पर uploaded है separate playlist बनाई हुई है तो आपको और detail में पढ़ना है तो आप वो refer कर सकते है ठीक है class 12 class 11 का पूरा syllabus मेरे चानल पर uploaded है ठीक है तो यह जो flow chart आपको दिख रहा है यहां पर यह भी मैं पढ़ा चुकी हूँ तो यहां देखे these are the different type of share capital यह different type के share capital है तो अगर यह flow chart यह diagram आपको समझ में आता है तो आप easily answer कर लेंगे सबसे उपर क्या आता है authorized capital जिसको हम registered capital भी कहते है या जिसको nominal capital भी कहते है यह क्या होता है यह होता है वो maximum capital जो company क्या है market से raise कर सकती है that is called authorized capital ठीक है जैसे suppose करिए company को authorized capital था 5 लाग ठीक लेकिन company को जरूरत के वल 4 लाग की है ठीक है तो company कितना issue करेगी तो जितना company share issue करती है market में, ठीक है, that is called issued capital, और जो नहीं issue करती है, that is called unissued capital, तो suppose करिए 4 lakh के जोगत थी, तो 4 lakh is issued capital, और जो नहीं issue किया, वो 1 lakh, unissued capital, ठीक है, अब company ने 4 lakh share market में float किये, लेकिन क्या सारे share big जाएंगे, ठीक है, क्या सारे share subscribe होंगे, हो भी सकते हैं, या ज्यादा भी demand आ सकते हैं, या कम भी हो सकते हैं, तो suppose करिए company ने 4 lakh के share market में float किये, पर बिके किवल 3 lakh के, तो 3 lakh क्या हो गया, subscribe capital, यानि कितना share capital, कितने shares, कह लिजे, market में subscribe होए, कितने बिके, that is called subscribe capital, suppose करे 3 lakh subscribe होए, तो वो हो गया subscribe capital, और 1 lakh के नहीं subscribe होए, ठीक, तो यह हो गया subscribe capital, उसके बाद क्या आता है, called up capital, अब 3 lakh रुपए के share b के market में, ठीक है, अब company उसका जो पैसा call करेगी, ठीक है, share capital का जो पैसा call करेगी, अब company के पास option है, कि अभी कुछ पैसा call कर ले, थोड़ा रुक के बागी पैसे call करेगी, ठीक है, तो जितना भी पैसा company call करती है, that is called called up capital, और जो नहीं call करती है, that is called uncalled up capital, ठीक, अब called up capital में भी, shareholder, जो पैसा दे देता है, वो होता है, पैसा नहीं दे पाता है, तो वो क्या जाता है, call in area, ठीक है, तो ये पूरा sequence है, बागी आप unreserved and reserved capital जानते हैं, पिछले lecture में डिसकस हुआ था, तो ये पूरा sequence है, तो ये sequence समझ में आ रहा है, ठीक है, spelling गलत लिखा, एक मड़ा, I-S-S-U-E-D, issued capital, कितना issue कर रही है, उसके बाद, उसके बाद क्या आएगा, issued capital के बाद आएगा, subscribe capital, company ने issue किया 3 लाग के, ठीक है, लेकिन बिके कितने हैं, ठीक है, तो that is called subscribe capital, उसके बाद company क्या करती है, उसके बाद company call करती है, पहले issued capital, फिर subscribe capital, फिर called up capital, then paid up capital, this is the sequence, तो आप अब समझ सकते हैं, यहाँ पर answer कौन सा है, यहाँ पर है, option A is the correct answer, ठीक है, option A correct answer है, राइट, चलिए, समझ में आ गया नए question, चलिए, अगला question देखते हैं, अगला question भी काफी अच्छा है, एक बार question, वीडियो को pause करके, question read भी कर लीजेगा, खुद से, ठीक है, question क्या है, कि एक company ने purchase की है machinery, a company purchased machinery for 6 lakh, out of which 1 lakh was paid immediately, एक company है, ठीक है, उसने कुछ machinery, यह machinery है, उसने वो machinery purchase की, कितने की, 6 lakh की, ठीक है, 6 lakh की machinery purchase की, जिसमें 1 lakh company ने immediately pay कर दिये, और जो balance amount है, कितना balance amount हुआ, 6 lakh की machine थी, 1 lakh pay कर दिया, बचा balance amount, 5 lakh रुपे, was discharged by issue of equity share of rupees 10 each at 25% premium, अब यह जो 5 lakh, जो रुपे बच गहे हैं, rupees 10 पे, ठीक है, and rupees 10 face value है, और कितने person premium पे, 25% premium पे issue करेगी उसे, ठीक है, तो आपको बताना है कि company vendor को कितने share issue करेगी, यह question समझ में आया, machinery थी 6 lakh की, 1 lakh तुरंट pay कर दिया, बच गया 5 lakh, अब 5 lakh रुपे company cash में नहीं pay कर रही है, company अपने company का share दे रही है, किसको vendor को, जिससे machinery खरेगी है, ठीक है, तो फिर उसको share issue कर रही है, अब share की face value क्या है, 10 रुपे का share है, और यह premium, 25% premium पे उसको issue कर रही है, ठीक है, तो आपको बताना है vendor को company कितने share issue करेगी, ठीक है, this is the question, तो चलिए करना शुरू करते हैं, वैसे बहुत easy question है, सबसे बहले तो यह बताईए कि कितना amount का share company issue करेगी, कितने amount का share issue करेगी, 5 लाग, 6 लाग की machinery थी, जिसमें 1 लाग तो तुरंट पे कर दिया, 5 लाग के share company vendor को issue करेगी, ठीक है, तो अगर मुझे number of share निकालने है, कितनी है, एक share की value कितनी, एक share कितने का है, 10 रुपए है face value, ठीक है, 10 रुपए है face value और 25% premium है, 25% यानि 2.5, यानि जो हर share है, वो कितने का है, हर share है 12.5 का, ठीक है, company vendor को 5 लाग के share issue कर रही है, जिसमें एक share की value, कितने की share की value issue कर रही है, कितने share की value पर issue कर रही है, 10 रुपए face value, 25% premium, 25% यानि 2.5, ठीक है, तो यानि जोड़िये कितना होगा, 12.5, ठीक है, अब जरह इसको divide कर लीजे, इसको आप जब divide करेंगे, you will get 40,000, ठीक है, तो यानि company vendor को कितने share issue कर रही है, company vendor को issue कर रही है, 40,000 share, ठीक, यह बात समग में आई, company vendor को कितने share issue कर रही है, company vendor को 40,000 share issue कर रही है, और share को किस price पे issue कर रही है 12.5 की price पे issue कर रही है और यह share की total value कितनी है 5 लाग की value है पर machine तो 6 लाग की थी तो 5 लाग की value इसलिए क्योंकि 1 लाग रुपए तो company ने तुरंद पे कर दिया था ठीक है and machinery कितनी की है 6 लाग रुपए की ठीक है तो अब आप बता सकते हैं यहां प क्योंकि मैं देखते हूं comment section में यह जो confusion है जो इस question से related है यह बच्चों को बहुत रहता है इसलिए मैंने especially a question include किया है question किया है कि issue of share at discount is not allowed under which section of the company act 2013 ठीक है company हम जानते है company share को issue कर सकती है किस पे add power ठीक है add power add premium ठीक है और कुछ पुरानी books आप पढ़ेंगे न तो वहां पे दिया हुआ था add discount पुरानी books में ठीक है but company act 2013 जब आया ठीक है तो company act 2013 आया तो उसके एक particular section में यह कहा गया है कि company cannot issue share at discount company जो है मतला ऐसे नहीं issue कर सकती है company को allowed नहीं है कि वो share को discount पे issue कर सके as per company act 2013 ठीक है लेकिन कुछ पुरानी book 2013 की पहले की books आप रिफर करेंगे तो वहां पे लिखाता है कि share issue कर सकती है company at premium at par at discount ठीक है लेकिन जब company act 2013 आया तो issue of share at discount नहीं अला हुए तो यह सवाल पूच रहा है कि under which section कि section के तहत तो इसका answer है under section 53 ठीक है under section 53 of company act 2013 company is not allowed to issue share at discount ठीक और मैं यह question इसलिए include किया है मैंने क्योंकि काफी बच्चों को confusion था कि मैं क्या share discount comment section में पढ़िएगा काफी बच्चे पूचते थे कि मैं क्या share discount पे issue हो सकते हैं नहीं हो सकते हैं काफी confusion था तो इसलिए include किया तो company act 2013 जब से आया ना उसके section 53 में कह दिया गया कि नहीं issue कर सकते हैं लेकिन उसके पहले की books में आप देखेंगे कि किया जाता था share ठीक है बट इसमें exception भी है इसमें exception भी है ठीक है कुछ exceptions भी है वो आप इस section को detail में पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा ठीक है फि उतना पढ़के रखेगा उस वाल की book बहुत अच्छी है आप उसको buy कर सकते हैं ठीक है और अच्छे से त्यारी करिएगा और एक चीज और है ये एक बार देख लीजे ये list of subject है जो मैं आज की तारीक यानि April 2023 तक अपने first channel accounting master class पे cover कर चुकी हूँ वीडियो को pause करके ये सा सब्जेक्ट देख लीजेगा साड़े 600 से भी जादा video lectures आज की तारीक तक upload कर चुकी हूँ वट एक चीज और है अगर ये वीडियो आप कुछ महीने बाद कुछ साल बाद देख रहे हैं तो इसमें मैं काफी new subject add कर चुकी होंगी ये अभी तक है April 2023 तक और अभी तक आपने मेरा first channel और मेरा second channel नहीं subscribe किया है तो जरूर subscribe कर लीजेगा and notification bell भी प्रेस करिएगा तभी आपको मेरे upcoming videos की notification मिलेगी और प्लीज वीडियो को like जरूर किया करिए एक एक वीडियो बनाने में बहुत महनत बहुत effort लगता है और में चैनल पर जो uploaded videos हैं उनके notes आईए then you can download my application from google play store right तो चलिए अब मिलते हैं अगले lecture वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिएगा God bless you